Afghanistan cricket team ने वो कर दिखाया है जो दुनिया की बड़ी बड़ी टीमें नहीं कर सकी। बांग्लादेश को बांग्लादेश में वनडे सीरीज हराना कोई आसान टास्क नहीं है, क्योंकि बांग्लादेश बांग्लादेश के अंदर बड़ी मुश्किल पिचेस बनाता है, ऐसी पिचेस बनाता है जिसपे वो शायद कभी खुद भी बहुत ज्यादा हमें स्ट्रगल करते नजर आते हैं, आपको बहुत ज्यादा लो स्कोर नजर आते हैं, इतना इतना बॉल वहां पे स्पिन होता है। बांग्लादेश की जो विकेट्स बनाने की स्ट्रेटजी है बांग्लादेश के अंदर, उस पे हम बाद में आते हैं, पहले Afghanistan की विक्ट्री के ऊपर बात करते हैं। Afghanistan की इस विक्ट्री को समझने के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि बांग्लादेश में 2015 से जब भी कोई टीम गई है उसने स्ट्रगल की है। Pakistan टीम गई, बांग्लादेश ने वनडे सीरीज 3-0 से जीती। उसके फौरन बाद India की टीम गई और बड़ी टीम गई थी, यानी सारे बड़े प्लेयर थे उसमें, वो भी बांग्लादेश ने 2-1 से जीती। उसके बाद साउथ अफ्रीका की टीम गई, वो भी 2-1 से बांग्लादेश ने जीती। इंग्लैंड ने आके थोड़ा सा तंग किया बांग्लादेश को, लेकिन उसमें भी बांग्लादेश 3 मैच की सीरीज में एक मैच जीता था। वेस्ट इंडीज गई, उनको भी बांग्लादेश ने 2-1 से हराया। श्रीलंका गई, उनको 2-1 से हराया। फिर India गई, उनको दोबारा बांग्लादेश ने 2-1 से हराया। उसके बाद आयरलैंड गई, आयरलैंड को भी हराया। फिर अब Afghanistan ने इनको आके अभी फिलहाल पहले दो मैचेस में हराया और तीसरे मैच में हम देखते हैं कि क्या रिजल्ट होगा। यानी जो India नहीं कर पाई, जो Pakistan नहीं कर पाई, जो श्रीलंका नहीं कर पाई, वो Afghanistan ने किया। ये मतलब कोई छोटी बात नहीं है, ये कोई तुक्का नहीं है, ये वो प्रोसेस है जिस प्रोसेस से ये अफगान टीम गुजरी है। ये जो आज सुकून से क्वालिफाई करके बैठे हुए हैं ना, ये ऐसे ही नहीं बैठे हुए, ये एक प्रोसेस है जो इनके पुराने क्रिकेटर, मतलब आप हामिद हसन से शुरू हो जाएं, वो तो खैर बहुत बड़े लेजेंड हैं, उनकी बड़ी सर्विसेज हैं और उनके बाद एक लंबी लिस्ट है, मतलब वहां से आप शुरू हो जाएं और अब आके आप गुरबाज पे खत्म कर लें या मुजीब पे खत्म कर लें या उमर जई पे खत्म कर लें, आप कोई भी किसी छोटे बच्चे पे खत्म कर लें, एक जर्नी है Afghanistan का जिसको we need to appreciate. Bangladesh ने जब 2015 के बाद बड़ी अपनी क्रिकेट इंप्रूव की, स्पेशली बांग्लादेश के अंदर, तो मैं बड़ा खुश था। मैं आपको एक बड़ी जेन्युइन बात बताता हूं, बांग्लादेश की जो क्रिकेट टीम है बहुत ज्यादा उन्होंने स्ट्रगल की 2001, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, मतलब बहुत रेयरली हमें कभी वो जीतते नजर आते थे। तो मुझे लगता था यार कि बांग्लादेश की टीम कभी भी Pakistan को वनडे सीरीज नहीं हरा सकती। मतलब ये मेरा बचकानापन था, ये मेरा भोलापन था, ये मैं बेवकूफ था, आप जो मर्जी कह लें। बचपन में मुझे लगता था कि ये बांग्लादेश की टीम कभी भी Pakistan को नहीं हरा सकती, क्योंकि उनकी परफॉर्मेंस कभी अच्छी थी नहीं, वो कभी जीतते ही नहीं थे। इसका ताल्लुक और किसी चीज के साथ नहीं है, इसको किसी के साथ आपने मिक्सअप नहीं करना। लेकिन 2015 में जब बांग्लादेश ने पहली दफा Pakistan को सीरीज हराई तो आंखें खुली की खुली रह गई। मुझे लगा ये तुक्का है या शायद अजहर अली कप्तान बन गया तो शायद पहली दफा Pakistan हार गया है। लेकिन उसके बाद बांग्लादेश ने India को भी हरा दिया, फिर उसके बाद इन्होंने साउथ अफ्रीका को भी हरा दिया, तो दुनिया हिल गई। दुनिया ने देखना शुरू किया, यार ये बांग्लादेश की टीम तो अब माशाल्लाह बड़ी जबरदस्त हो गई है, इन्होंने डोमिनेट करना शुरू कर दिया है। लेकिन प्रॉब्लम कहां पे आई? प्रॉब्लम आई जब बांग्लादेश ने बांग्लादेश से बाहर ट्रेवल करना शुरू किया तो उनको प्रॉब्लम आना शुरू हो गई, क्योंकि वो बांग्लादेश के अंदर बड़ी टिपिकल स्पिन विकेटें उन्होंने बनाना शुरू कर दी थी, जहां पे उनसे खुद भी नहीं खेला जाता था। अब बांग्लादेश फैंस इस चीज को ज्यादा बेहतर समझेंगे कि रिसेंटली हमने देखा है कि अगर बांग्लादेश ऑस्ट्रेलिया को या किसी भी टीम को अगर 150 पे आउट कर रही है तो खुद भी तो 130 पे आउट हो जाती है। तो ऐसी विकेटों का क्या फायदा? बांग्लादेश का अगर आप बांग्लादेश के अंदर एवरेज स्कोर निकाले वनडे में तो वो 170 80 90 है, मतलब इससे आगे वो जाते नहीं है एवरेजली। तो गलती कहां पे बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड कर रहा है? ट्रू विकेटें नहीं बना रहा। अगर आपके बैटर्स को आप खुद अच्छी वाली प्रैक्टिस नहीं देंगे बांग्लादेश के अंदर, I am all for home advantage, मैं बिल्कुल होम एडवांटेज के हक में हूं। आप एग्जाम्पल दे सकते हैं कि India भी तो स्पिन विकेटें बनाता है ना, लेकिन उन स्पिन विकेटों पे साढ़े तीन सौ भी लगता है। वहां अगर उनके स्पिनर डोमिनेट करते हैं तो उसी मैच में उनके बैटर भी पौने चार सौ भी आपको लगाते नजर आते हैं। आपको ऐसी विकेट्स बनानी है जहां पे आपको फायदा हो। आप खुद अगर अंडर 200 आउट हो रहे हैं और दूसरा बंदा साढ़े तीन सौ मार रहा है, दूसरे बंदे की टीम के दो बंदे सौ लगा गए हैं, तो फिर गलती आपकी विकेटों में है। पहले वनडे में भी आप बैटिंग नहीं कर पाए, दूसरे वनडे में भी आप बैटिंग नहीं कर पाए, अपनी कंडीशन के अंदर आपकी विकेटों में मसला है, आपकी पिचेस में मसला है। जैसे ही आप, आप अगर बांग्लादेश के अंदर भी स्ट्रगल कर रहे हैं तो बाहर जाके तो कोई चांस नहीं है। मतलब 2019 के वर्ल्ड कप से पहले बांग्लादेश की जो सबसे बड़ी गलती थी, इवन 2015 का वर्ल्ड कप बड़ा अच्छा खेला था बांग्लादेश ने, लेकिन उसमें सबसे बड़ी गलती ये थी कि अपने बैटर्स को वो प्रैक्टिस नहीं दी इन्होंने बांग्लादेश के अंदर, तो बाहर की तो दूर की बात है। वर्ल्ड कप में भी Afghanistan का पहला मैच बांग्लादेश के साथ ही है और धर्मशाला में है, मतलब ऐसे वेन्यू में जहां ठंड होगी, जहां अच्छी खासी बॉल मूव करेगी, और ठंड Afghanistan में ज्यादा पड़ती है, मतलब उनको ज्यादा वो कंडीशन सूट करेंगी। ठीक है, बांग्लादेश के पास भी मुस्तफीज जैसा अच्छा बॉलर मौजूद है, लेकिन जिस फॉर्म में इस टाइम फजल हक फारूकी हैं और राशिद एयर में जितनी बॉल तेज फेंकते हैं और मुजीब भी उनको सपोर्ट करते हैं, फिर नबी का यू नो वो एक एक्सपीरियंस मौजूद है। सो मेरे ख्याल से ये जो वर्ल्ड कप है ये रियलिस्टिकली Afghanistan के लिए बड़ा अच्छा होने वाला है, क्योंकि थोड़ी सी सिमिलैरिटी है Pakistan और Afghanistan के शेड्यूल के बीच में। पहला मैच आपने धर्मशाला में खेलना है, मेरे ख्याल से Afghanistan उस मैच में बहुत ज्यादा फेवरेट है Bangladesh के अगेंस्ट। 7 अक्टूबर को जब आप Bangladesh के खिलाफ एक अच्छा मैच खेल के 11 अक्टूबर को दिल्ली जाएंगे India के अगेंस्ट खेलने, तो उस मैच में ऑब्वियसली अफगान टीम को बहुत ज्यादा जान मारनी पड़ेगी, मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्रिकेट खेलनी पड़ेगी, आउट ऑफ द वे जाके कुछ बहुत डिफरेंट चीजें करनी पड़ेंगी, क्योंकि वो एक हाई स्कोरिंग मैच होगा, उसमें तगड़े दिल से बैटिंग करनी पड़ेगी, उसमें अपने दिमाग में यह बिठाना पड़ेगा कि अगर पहले बैटिंग आ गई तो भाई साढ़े तीन सौ मारना ही मारना है अपनी जिंदगी का आखिरी मैच समझ के। अगर आप India को दिल्ली में तीन सौ, साढ़े तीन सौ नहीं मारते तो आपका कोई चांस नहीं है। आपको India के खिलाफ बैटिंग से जीतना है, फिर जाके आप बॉलिंग में, क्योंकि रन्स लीक करने हैं, ये बैटिंग का वर्ल्ड कप है। कल ही मैं अपने कजन से बात कर रहा था वर्ल्ड कप से रिलेटेड, मैं उसको भी यही कह रहा था कि ये India वाला वर्ल्ड कप बैटिंग का वर्ल्ड कप है, इसमें दुनिया के हर बॉलर को सत्तर अस्सी पड़ना है दस ओवरों में। सो तीन सौ, साढ़े तीन सौ वाला ये वर्ल्ड कप है। India वाले मैच में अगर Afghanistan जीतती है वेल एंड गुड, अगर हारती है तो कम से कम ऐसा कॉन्फिडेंस लेके जाए इंग्लैंड के अगेंस्ट कि वहां जाके थोड़ी सी आसानी हो, क्योंकि इंग्लैंड के खिलाफ भी इनका मैच दिल्ली में ही है। मतलब आपके बैक टू बैक दो मैच हैं, ग्यारह अक्टूबर को और चौदह अक्टूबर को, सिर्फ दो दिन के गैप के बाद आप India के खिलाफ वो कॉन्फिडेंस लेके इन गोरों को फंसाएंगे अपनी स्पिन से, क्योंकि ये फंसते हैं स्पिन से और इन्होंने फंसना ही फंसना है। सो पहले मैच में Afghanistan के बहुत ज्यादा चांसेस है Bangladesh के अगेंस्ट, फिर उसके बाद दिल्ली में आप जो बैक टू बैक मैच खेलेंगे आप कंडीशन से फेमिलियर होंगे और आपका फायदा होगा, आप दिल्ली में मौजूद होंगे और गोरों को आप अपनी स्पिन से फंसाएंगे। जैसे Pakistan के हैदराबाद में भी दो मैच हैं, चेन्नई में भी, बेंगलोर, कोलकाता, यानी सेम वेन्यू जहां आप ज्यादा मैच गुजारेंगे, ज्यादा टाइम गुजारेंगे। वैसे ही जैसे Afghanistan दो मैच दिल्ली में खेल रही है, उसके फौरन बाद ये चौदह पंद्रह दिनों के लिए चेन्नई में होंगे, यानी आप कंडीशन से फेमिलियर होंगे। आप न्यूजीलैंड से खेल रहे हैं, फिर एक गैप के बाद आप Pakistan से चेन्नई में खेल रहे हैं। Pakistan ऑलरेडी कह चुका था पहले कि हमने Afghanistan से चेन्नई में नहीं खेलना, यानी उनके माइंड में एक स्पिन का है खौफ। तो Afghanistan शारजाह सीरीज में दिखा भी चुका है कि उनकी स्पिन बहुत ज्यादा अब डोमिनेट करना शुरू हो गई है। और चेन्नई में न्यूजीलैंड को, मतलब अगर आप अगर Pakistan के दिमाग में ये खौफ डाल सकते हैं ना अपनी स्पिन का, तो फिर न्यूजीलैंडर्स तो कुछ भी नहीं है, वो भी तो गोरे ही हैं, वो भी स्पिन से फंसते हैं, यानी यहां भी आपका चांस है। तो Bangladesh के खिलाफ आपका चांस है, India के खिलाफ आप जीते वेल एंड गुड। कॉन्फिडेंस उस मैच से लेना इंपॉर्टेंट है कि हमने अच्छा स्कोर किया था, हरा दे तो सौ बिस्मिल्लाह। इंग्लैंड को आप स्पिन से फंसाएं, न्यूजीलैंड को आप स्पिन से दोबारा फंसाएं, और Pakistan के माइंड में ऑलरेडी स्पिन का ब्लॉक मौजूद है। सो रियलिस्टिकली Afghanistan ये वर्ल्ड कप बहुत बेहतर उनको शुरुआत करनी चाहिए। श्रीलंका के खिलाफ तो पुणे में डोमिनेट करना चाहिए Afghanistan को, लेकिन जो लखनऊ में मैच है ना Afghanistan का नीदरलैंड्स के अगेंस्ट, वो तो मुफ्त के पॉइंट है, फ्री के पॉइंट है। लखनऊ में ऑलरेडी बॉल बहुत ज्यादा नीचे बैठता है, उसकी पिच को दोबारा बनाया गया है, लेकिन अभी भी जो पिच की जो असल नेचर है उसको आप ज्यादा चेंज नहीं कर सकते, तो वो भी मुफ्त के पॉइंट ही हैं। मतलब एक तो स्पिन इतनी अच्छी है अफगान टीम की, फिर आपको लखनऊ का वेन्यू सूट करेगा, सो ये भी आपके मुफ्त के पॉइंट हैं। सो पॉइंट्स देखें कि रियलिस्टिकली कितने अच्छे होते जा रहे हैं। सो इस वर्ल्ड कप में Afghanistan को बहुत अच्छी क्रिकेट खेलनी चाहिए और दुनिया को दिखाना चाहिए कि अब अफगान टीम दुनिया की टॉप टीम में से एक है। Afghanistan फैंस, वीडियो पसंद आए शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्तों को टैग कर सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखें।